नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. धनु राशि वालों, शनिदेव राहु के नक्षत्र में प्रवेश करने जा रहे हैं तीन अक्टूबर को और 27 दिसंबर तक यहाँ पर रहेंगे। तो राहु के नक्षत्र शतभिषा नक्षत्र में जब शनिदेव आएँगे तब आपके ऊपर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, आज हम जानेंगे विस्तार से। वीडियो के अंत तक बने रहें और ये प्रेडिक्शन चंद्र राशि और लग्न दोनों पर आधारित है। तो देखिए, एक तो तीन अक्टूबर से शारदीय नवरात्र आरंभ हो रही है और इसी दिन शनिदेव राहु के नक्षत्र में प्रवेश करेंगे। हालाँकि शनिदेव और राहु लगभग दोनों एक ही समान फल देते हैं और जब शनिदेव राहु के नक्षत्र में आएँगे तो राहु के तरह ही फल देंगे। तो शतभिषा नक्षत्र में शनिदेव के आने से यह जो परिवर्तन है, क्योंकि पहले से राहु शनि के नक्षत्र में है और शनि अब राहु के नक्षत्र में, तो दोनों एक दूसरे के नक्षत्र में चल रहे हैं। तो लाइफ में असली खेल शुरू होने जा रहा है। आखिर असली खेल क्या होगा? देखिए, तृतीय भाव और चतुर्थ भाव ये दोनों आपका एक्टिव है इस समय। जहां शनिदेव और राहु, जैसे शनिदेव तृतीय भाव में है, राहु चतुर्थ, यानी शनिदेव चल रहे हैं कुंभ राशि में वक्री अवस्था में, पंद्रह नवंबर को मार्गी होंगे और राहु चल रहे हैं मीन राशि में। तो शनिदेव वक्री हैं, तृतीय चतुर्थ भाव में इसका क्या रिजल्ट, यही विस्तार से हम जानेंगे। तो धनु राशि वालों के लिए एक चीज़ अच्छी है, अभी ना साढ़े साती चल रही है ना ढैया चल रही है, तो आप इसके लिए बिल्कुल आज़ाद हैं। लेकिन आपके लिए 2025 में आपकी ढैया शुरू हो जाएगी, याद रखिए। तो अब यहाँ पर देखिए, अलग-अलग, वैसे तो आप धनु वाले हैं तो आपकी दशा अंतर्दशा भी चल रही होगी किसी न किसी ग्रह की, आप किसी लगन में पैदा हुए होंगे तो उसके अनुसार तो आपको जो गो, जो गोचर का फल है वो अलग तरीके से मिलता है, जो कुंडली है वो अलग चलती है, लेकिन गोचर का आपके ऊपर करीब सेवेंटी परसेंट मैच करेगा। तो देवगुरु बृहस्पति आपके राशि के स्वामी हैं जो 9 अक्टूबर को वक्री होने जा रहे हैं और बृहस्पति और मंगल दोनों ही मित्र हैं। तो मंगल जो है वो बृहस्पति के नक्षत्र में है और बृहस्पति छठे भाव में इस समय चल रहे हैं, जो आपके लग्न के स्वामी हैं, चतुर्थ भाव के स्वामी हैं और छठे भाव में हैं। अब देखिए बृहस्पति जो धनु राशि वाले हैं, अब देखिए गुरु की महादशा अंतर्दशा आपकी उम्मीद है चल रही होगी। अब बृहस्पति का यहाँ जो परिवर्तन है, छठे भाव में बैठे हैं, तो जैसे ही वो वक्री होंगे तब लाइफ में बड़ा परिवर्तन होगा। कोर्ट कचहरी के मामलों में रोग, ऋण, कर्ज, शत्रु का भाव है, तो इन चीज़ों से आपको मुक्ति दिलाएँगे। बृहस्पति आपके करियर में बड़ा बदलाव लेकर आए हैं, बड़ा परिवर्तन लेकर आए हैं। जो व्यापारी भाई हैं, आपके व्यापार शेयर मार्केट वगैरह में निवेश करते हैं, व्यापारी भाई व्यापार का विस्तार करना चाह रहे हैं तो आपके लिए बढ़िया है। विदेशी जगह से, विदेशी जमीन से भी आपको लाभ करवाएँगे देवगुरु, क्योंकि उनकी एक दृष्टि आपके विदेश भाव पे है। अब अगर आप कोई प्रॉपर्टी लेना चाहते हैं, बेचना चाहते हैं, तो आप 9 अक्टूबर के पहले इन चीज़ों का निपटारा कर लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए। और 9 अक्टूबर जब गुरु वक्री होंगे तब हो सकता है इन चीज़ों में थोड़ा सा अवरोध आए, थोड़ी रुकावट आए। जो विद्यार्थी हैं, पढ़ाई लिखाई पे आपको फोकस रखना है। देवगुरु यहाँ पर थोड़ी सी उलझने देंगे तो आपको गायत्री मंत्र जरूर पढ़ना चाहिए भगवान सूर्य को प्रणाम करके, ताकि आपको पढ़ाई लिखाई में मन लगे। चूँकि हम बात कर रहे हैं शनिदेव की, जो राहु के नक्षत्र में चल रहे हैं, तो शनिदेव के जो नक्षत्र हैं, राहु स्वयं वक्री भी वक्री रहते हैं और शनिदेव के नक्षत्र में शनि भी वक्री हैं और राहु के नक्षत्र में, तो 9 अक्टूबर को गुरु वक्री पर अभी जो चल रहा है ना, तीन तीन ग्रह वक्री होंगे। हालांकि केतु भी वक्री है, तो चार ग्रह वक्री के प्रभाव आपके ऊपर चलेंगे। तो चौथा भाव होता है माँ का, तो माँ के स्वास्थ्य का ध्यान रखिएगा। चौथा भाव पारिवारिक सुख का भी है। घरेलू वातावरण में थोड़ा तनाव पैदा हो सकता है इस पीरियड में, आपको समझना होगा रिश्तों को। अपने व्यवहार में बेहतरी रखिए, मधुरता रखिए, पारिवारिक जीवन में अनबन ना हो इसका ध्यान रखें। हालांकि अभी भी सूर्य ग्रहण लगा है, तो सूर्य ग्रहण का प्रभाव अगले एक महीने तक आपके लिए अच्छा है। करियर के मामलों में तरक्की करेंगे, नौकरी व्यवसाय में स्थिरता रहेगी, धन के मामलों में आप लकी रहेंगे, फैमिली प्रॉपर्टी वगैरह प्राप्ति के योग बने हुए हैं। और इसमें ज़्यादा संबंधी मामलों में जो उलझने हैं, दिक्कतें हैं, वो अगले एक महीना के बाद बढ़ेगी। अभी ये अक्टूबर का महीना आपके लिए अगर हम ग्रहण की स्थिति से देखें तो बढ़िया है। धन संबंधी जो भी कार्य हैं उस पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा, पेमेंट रुक ना जाए इसका भी ख्याल रखिएगा। भाई बंधु से तालमेल बनाकर चलें। जो राहु है वो बढ़िया रिजल्ट तो नहीं दे रहे हैं, लेकिन आपको इसमें अपनी गुप्त बातों को गुप्त ही रखना है, किसी को नहीं बताना है। जो भी आप गुप्त रूप से काम करेंगे उसमें राहु आपको बढ़िया फल देंगे, वो कार्य आपके बन जाएंगे। अगर कुंडली में राहु की दशा अंतर्दशा चले तब ज़्यादा सावधानी रखिएगा। हालांकि शनिदेव तृतीय भाव में है, भले ही अपनी राशि में है, कुंभ राशि में है, लेकिन वक्री चल रहे हैं। और राहु के बारे में ये पता ही है आपको कि वो वक्री चलते हैं और दोनों लगभग एक ही समान आपको रिजल्ट देंगे। उपाय करना है, शनि के मंत्र का रोज शाम में जप कीजिए, ओम शं शनैश्चराय नमः। और राहु के लिए आप नहाने के पानी में नीम पत्ता डालकर नहाए तो उत्तम रहेगा। संभव हो तो एक बार हनुमान चालीसा पढ़ लीजिएगा तो मुश्किलें आपकी दूर हो जाएगी। हम आपसे विदा लेंगे।